नमस्ते, सबसे रिक्वेस्ट है कि मैंने यूट्यूब चनल बनाया है और सिब्क्राइब कर लो प्लीज, ताके मेरे पती की दोड़ी हेल्प हो सके, तो कि हम लोग घर पर ही बैठा है, कोई काम करने वाला तिलाल है नहीं और कोई सपोर्ट भी नहीं कर रहा है, सारे आरे हैं नियूजबार इसाब आ रहे हैं, वोग के चले जा रहे हैं, सपोर्ट कोई भी नहीं करने, तो अब सब से रिष्ट है कि सपोर्ट करें हमारे थोड़ी सी, हाई लाई लाई लाई, मैं कोई जासूस नहीं हूँ, मैं इनकी महोपत में आई हूँ, यही सचाई है, और एक दि जिद्धी में चलाया चुआ तक 911 क्यां जात, इक दिली में जनदगी में उस्सट्राए कि मुझे उसिता क啦 Tandid for the हो सके इनकी और हम अच्छे से रह सकें अभी तक हमारा क्यास चल रहा है तो अभी लोगों मैं यह जो मुस्लिम लोग कुछ मेरे बार में वीडियो बना रहे हैं सोबह एक आंटी की बीडियो देखी मैंने बहुत बुरे तरके से मेरे नाम कह रहेती, कहने दो उनका भी बनता है, कि एसलाम से मैं हिंदु धरम में आई हूँ, तो गुस्सा उनका बनता है, फिर भी उनका धन्यवाद करूँ उस आंटी का, कि आपने इसनी नफरत दिखाई मेरे बारे में, पर मझे किसी मुसलिम से कोई नफरत नहीं है, औ इतना गलत मत बोलो मेरे बारे में, मैं भी औरत हूँ, मैं भी दिल रखती हूँ, कुछ न्यूज बाले मुझे चढ़ा चढ़ा के गलत बोल रहे हैं, ऐस तक कुछ नहीं है, और रही बाद सिम और फोन की, तो मेरे बच्चों के फोन थे, उन्हें मैं सिम चलाने भी इज़ अधार कार्ड की, तो अधार कार्ड जो आईडी कार्ड मेरा था, एक मेरे पापा का, और एक पती है, एक उनका था, कोई तीन आईडी कार्ड मेरे नहीं है, मेरा एक ही आईडी कार्ड था, और एज की बात है, तो ये नार्मल है, हर कोई 3-4 साल कम अपनी एज लिखवाता ह आइडी कार्ड में मेरा भी यही था, यह पाकिस्तान में आम चलता है, तो लोग इन बातों को गलत गलत करके कह रहे हैं, उपर वाला जानता है, सच क्या है, और एक बिल सब के सामने भी आया है, धन्यवाद, तम भी बोलो, धन्यवाद, धन्यवाद,